तो गाइस यार, आज की ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूज़फुल होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको एक वैक्यूम क्लीनर बनाकर दिखाने वाले हैं, जिसकी मदद से आप अपने घर की साफ सफाई अच्छे तरीके से कर सकते हो और अगर आपके पास कार वगैरह है तो आप उसकी भी सफाई कर सकते हो। और ये वैक्यूम क्लीनर बहुत ही कम पैसों में बनकर तैयार हो जाएगा। तो इसे हम किस तरीके से बनाने वाले हैं, तो चलिए फिर अपनी वीडियो में देख लेते हैं।
तो गाइस सबसे पहले हमने एक चार इंची pvc pipe को करीब 10 इंच लंबाई में कट कर लिया है और फिर हमने एक 775 dc motor को लिया है, जो कि आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर आसानी से मिल जाएगी। और इस मोटर को पाइप के अंदर एकदम सेंटर करके फिक्स करना होगा। तो इसके लिए हमने डेढ़ इंची वाले pvc pipe का एक छोटा सा टुकड़ा कट कर लिया है और इसके एक सिरे को हमने पैक करके इसके मिडल में हमने मोटर की बेयरिंग की साइज़ का एक होल कर दिया है, ताकि इसमें हमारी मोटर अच्छे से फिक्स हो सके। तो इसमें मोटर को फिक्स करके देख लेना है, जो कि हमारी मोटर एकदम अच्छी तरीके से फिक्स हो चुकी है। अब इसके चारों तरफ फेविक्विक लगा करके अच्छे से चिपका देना है। बस आपको ध्यान रखना है कि फेविक्विक मोटर की शाफ्ट में नहीं जाना चाहिए, नहीं तो हमारी मोटर की शाफ्ट जाम हो जाएगी। और इसके बाद हमने पीवीसी सीट से कुछ इस टाइप की ये चार पीस कट कर लिए हैं और इन पीस को क्या करना है कि मोटर में कुछ इस टाइप से फिक्स करके फेविक्विक की मदद से चिपका देना है और इसी टाइप से चारों पीसेस को इसके चारों तरफ फिक्स करके अच्छे तरीके से चिपका लेना है। तो हमने चारों पीसेस को अच्छे तरीके से चिपका दिया है और अब इसे पाइप के एकदम सेंटर में रखना है और इसकी जो एक्स्ट्रा साइज है उसे मार्कर की मदद से मार्किंग कर देना है ताकि हमें कट करने में आसानी हो। और मार्किंग करने के बाद हमें क्या करना है कि कटर की मदद से इन सभी की एक्स्ट्रा साइज को कट कर देना है। तो इसे हम फटाफट से कट कर लेते हैं और कट करने के बाद इसे पाइप के अंदर फिक्स करके देख लेना है, जो कि हमारी मोटर एकदम अच्छे तरीके से फिक्स हो जा रही है। तो इसे हम बाद में फिक्स करेंगे, उससे पहले हमें इसके लिए प्रोपेलर बनाना होगा ताकि हवा को अंदर की ओर खींच सके और वैक्यूम क्रिएट कर सके। तो इसके लिए हमने ये पीवीसी सीट को लिया है और इसमें हमें एक गोल सर्कल बना देना है और ये सर्कल चार इंची से छोटा होना चाहिए ताकि ये पाइप के अंदर बिल्कुल भी ना फंसे। और इसके मिडल में हमें एक और छोटा सा सर्कल बना देना है और फिर इसमें हमें स्केल की मदद से कुछ इस टाइप से क्रॉस मार्किंग लगा देना है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो। और मार्किंग लगाने के बाद इसकी जो एक्स्ट्रा साइज है उसे कटर की मदद से कट कर लेना है। और इसे कट करने के बाद हमें क्या करना है कि जो हमने इसमें क्रॉस मार्किंग लगाई थी उस मार्किंग के निशान से इसे कट कर लेना है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो। इसी टाइप से आपको भी कट कर लेना है। और इसे कट करने के बाद इसमें हीट गन की मदद से हल्की हल्की हीट देना है और हीट देने के बाद इसे हल्का सा तिरछा मोड़ देना है। और अगर आप चाहो तो गैस चूल्हे की मदद से भी हीट दे सकते हो। और इसी टाइप से इसे चारों तरफ से हल्का हल्का सा तिरछा मोड़ देना है और कुछ इस टाइप की प्रोपेलर बनाकर तैयार कर लेना है। अब इसके मिडल में हमें एक होल कर लेना है, तो हम ड्रिल मशीन की मदद से इसके मिडल में एक होल कर लेते हैं। और होल करने के बाद हमें लेना है एक व्हील चक और इसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहां से जाकर के इसे खरीद सकते हो।
और इसके नट को खोल करके इसमें प्रोपेलर को फिक्स कर लेना है और फिर इसके नट को कस करके अच्छे तरीके से टाइट कर देना है। और फिर इसे क्या करना है कि अपनी मोटर की शाफ्ट में कुछ इस टाइप से फिक्स कर देना है, जो कि एकदम अच्छे तरीके से फिक्स हो जाएगी। और फिर हमें एलन की की मदद से इसके बोल्ट को कस करके अच्छे से टाइट कर देना है। और आप देख सकते हो कि हमारे प्रोपेलर मोटर में अच्छे तरीके से फिक्स हो चुकी है। तो अब इसे पाइप के अंदर एकदम अच्छे तरीके से फिक्स कर देना है। बस आपको ध्यान रखना है कि जो इसकी प्रोपेलर है वो पाइप में कहीं पर भी टच नहीं होनी चाहिए। और इसे फिक्स करने के बाद इसके चारों तरफ फेविक्विक लगा करके अच्छे से चिपका देना है ताकि हमारी मोटर इसमें अच्छे से फिक्स बनी रहे। और इसके बाद हमें लेना है दो वायर और इसके जो ब्लैक वाला वायर है इसे मोटर के नेगेटिव पॉइंट से सोल्डर कर देना है और जो रेड वाला वायर है इसे मोटर के पॉजिटिव पॉइंट से सोल्डर कर देना है। और फिर इस पाइप में करीब दो इंच छोड़ करके एक होल कर देना है और इस होल से मोटर के दोनों वायर को ऊपर की साइड निकाल लेना है। और फिर इस पाइप के पीछे वाले हिस्से को पूरा ही पैक करना होगा। तो इसके लिए हमने ये चार इंची की एंड कैप को लिया है और इसकी मदद से हम इसे पूरा ही पैक कर देंगे। लेकिन उससे पहले इसमें हमें काफ़ी सारे होल कर देना है ताकि इसकी गैस पास होती रहे। तो हम ड्रिल मशीन की मदद से इसमें फटाफट से होल कर लेते हैं। तो गाइस आप देख सकते हो कि हमने इसमें काफ़ी सारे होल कर लिए हैं और अब इसमें pvc pipe चिपकाने वाले ग्लू को थोड़ा सा डाल देना है और फिर इसके चारों तरफ लगा देना है और फिर इस एंड कैप को पाइप में फिक्स करके अच्छे तरीके से चिपका देना है। और अब इसके आगे साइड में हमें एक फिल्टर लगाना होगा ताकि जो कूड़ा कचरा है वो बीच में ही इकट्ठा हो जाए। तो हमने चार इंची वाले pvc pipe से एक रिंग के जैसे कट कर लिया है और इस रिंग को पाइप के अंदर साइड फिक्स करना होगा। तो ये अंदर साइड फिक्स नहीं होगी क्योंकि दोनों की साइज सेम ही है। तो इसे बीच से कट कर लेना है और फिर इसे कुछ इस टाइप से पाइप के अंदर साइड फिक्स करना है और इसकी जो एक्स्ट्रा साइज बचती है उसे मार्कर की मदद से मार्किंग करके कट कर लेना है और फिर इसके दोनों सिरों को आपस में फेविक्विक की मदद से चिपका लेना है। और इसके बाद हमें लेना है एक बहुत ही पतला एकदम झिन्ना कपड़ा जैसे कि हमने लिया है और आप देख सकते हो कि इसमें आर पार तक का दिखाई दे रहा है। सेम ऐसा ही आपको लेना है और फिर इसमें पाइप की रिंग को कुछ इस टाइप से रखना है और इसके चारों तरफ के कपड़ा को कुछ इस टाइप से पकड़ लेना है और फिर इसके चारों तरफ फेविक्विक लगा करके अच्छे से चिपका देना है और इसकी जो एक्स्ट्रा साइज है उसे कैंची की मदद से कट कर देना है। और आप देख सकते हो कि हमारा फिल्टर बनकर तैयार हो चुका है। अब इसे पाइप के अंदर साइड फिक्स करना है, लेकिन जो हमारा फिल्टर है वो ज़्यादा अंदर साइड जा सकता है और प्रोपेलर से टकरा सकता है। तो इसके लिए हमने पीवीसी सीट से कुछ इस टाइप की ये चार पीस कट कर लिए हैं और इन पीसेस को क्या करना है कि प्रोपेलर से थोड़ी दूर पर इन्हें फिक्स करके चिपका लेना है ताकि हमारा जो फिल्टर है इन पीसेस की मदद से रुका रहे और प्रोपेलर से ना टकराए। तो हमने चारों पीसेस को इसके चारों तरफ फिक्स करके चिपका लिया है और अब इसमें अपने फिल्टर को फिक्स कर देना है और इसे एकदम अंदर साइड फिक्स करना है। और आप देख सकते हो कि हमारा फिल्टर अच्छे तरीके से फिक्स हो चुका है। और अब हमारा वैक्यूम क्लीनर जितना भी कूड़ा कचरा को खींचेगा वो यहीं पर इकट्ठा होगा। और इसके बाद हमें लेना है एक चार इंची से सवा इंची का रोडूसर और इसे वैक्यूम क्लीनर के आगे साइड में फिक्स कर देना है और इसे सिर्फ फिक्स करना है, चिपकाना नहीं है। और फिर हमने लिया है एक सवा इंची का pvc pipe और इसकी लंबाई है तीस सेंटीमीटर और इसके एक सिरे में हमें pvc pipe चिपकाने वाले ग्लू को लगा देना है और इसे रोडूसर के दूसरे वाले सिरे में फिक्स करके चिपका देना है। और फिर इस पाइप के दूसरे वाले सिरे को थोड़ा तिरछा कट करना होगा, तो इसे हम हेक्सा ब्लेड की मदद से फटाफट से कट कर लेते हैं। और आप देख सकते हो कि इसे हमने अच्छे तरीके से कट कर लिया है। और अब इस वैक्यूम क्लीनर को पकड़ने के लिए इसके लिए हैंडल बनाना होगा, तो इसके लिए हमने हाफ हाफ इंच के दो एल लिए हैं और फिर हमने हाफ इंच पाइप से दो टुकड़े कट कर लिए हैं और फिर हमने एक बड़ी साइज का टुकड़ा कट कर लिया है। और इससे हमें दोनों एल को कुछ इस टाइप से फिक्स कर देना है और फिर इसके दूसरे वाले सिरे में दोनों टुकड़ों को फिक्स कर देना है। और आप देख सकते हो कि हमने कुछ इस टाइप का हैंडल बनाकर तैयार कर लिया है और इसे अपने वैक्यूम क्लीनर के यहाँ पर फिक्स करना होगा, लेकिन उससे पहले इसके आगे साइड में हमें पुश स्विच के लिए होल कर लेना है और इसके पीछे साइड में फीमेल सॉकेट के लिए होल कर लेना है। तो हम ड्रिल मशीन की मदद से इसमें फटाफट से होल कर लेते हैं। तो गाइस आप देख सकते हो कि हमने इसके आगे और पीछे दोनों साइड पर होल कर लिया है और अब इसके पीछे वाले होल से मोटर के दोनों वायर को कुछ इस टाइप से निकाल लेना है और फिर इस हैंडल को अपने वैक्यूम क्लीनर के यहाँ पर फिक्स करके सुपर ग्लू की मदद से अच्छे तरीके से चिपका लेना है। और इसके बाद हमें लेना है एक पुश स्विच और इसके दोनों पॉइंट से हमने दो वायर को सोल्डरिंग कर लिया है और इस पुश स्विच को आगे वाले होल पर फिक्स कर देना है और इसके दोनों वायर को पीछे वाले होल से निकाल लेना है और जो हमारे मोटर के एक्स्ट्रा वायर हैं उन्हें कटर की मदद से कट कर देना है और फिर दोनों वायर को छील करके इसके अंदर के तार को निकाल लेना है। और इसके बाद हमें लेना है एक फीमेल सॉकेट और इसकी पॉजिटिव आई लेग से हमें मोटर के रेड वाले वायर को सोल्डरिंग कर देना है और इसकी नेगेटिव आई लेग से हमें पुश स्विच के किसी भी एक वायर को सोल्डरिंग कर देना है। और इसके बाद जो ये दो वायर बचे हुए हैं, एक मोटर और एक पुश स्विच का है, इन दोनों वायर को आपस में कनेक्ट कर देना है और टेपिंग भी कर देना है और फिर इस फीमेल सॉकेट को इस होल में फिक्स कर देना है और फिर इसके चारों तरफ फेविक्विक लगा करके अच्छे से चिपका देना है। और आप देख सकते हो कि हमारा वैक्यूम क्लीनर बनकर तैयार हो चुका है और इसकी लुक देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रही है। तो चलिए फिर हम इसकी टेस्टिंग देख लेते हैं। तो इसे चलाने के लिए हमने एक 12 वोल्ट की पावर सप्लाई को लिया है। आप इसे 12 वोल्ट बैटरी या सोलर पैनल से भी चला सकते हो। और इसके जो एसी वाले वायर हैं इन्हें हमने लाइट वाले बोर्ड से कनेक्ट कर दिए हैं और इसके जो मेल सॉकेट है इसे अपने वैक्यूम क्लीनर के फीमेल सॉकेट से कनेक्ट कर देना है। और जैसे हम इसके स्विच को पुश करते हैं तो हमारा वैक्यूम क्लीनर चालू हो जाता है।
और ये हवा को अंदर की ओर सोखने लगता है और उसी के साथ साथ ये कचरा को भी सोख लेगा। तो पहले हम कुछ कचरा को फैला देते हैं और फिर हम उसे साफ करके देखते हैं। और आप देख सकते हो कि जो हमारा वैक्यूम क्लीनर है वो कितने अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है और ये सारा कचरा को अपनी अंदर की ओर सोख ले रहा है। और आप देख सकते हो कि इसने सारा कचरा को अच्छे तरीके से साफ कर दिया है। और जब आपको इस वैक्यूम क्लीनर को साफ करना हो तो आप इसे कुछ इस टाइप से खोल करके सीधा डस्टबिन में पलट सकते हो और इस तरीके से आप अपने घर की साफ सफाई कर सकते हो। और अगर आपके पास कार वगैरह है तो आप कार की भी इसी तरीके से सफाई कर सकते हो। तो गाइस आपको हमारा ये वैक्यूम क्लीनर कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बता देना और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना।